तो मैं आज बात करने जा रहा हूँ पीएन गिल्ड और नॉन स्टॉप गिल्ड की कंट्रोवर्सी के बारे में। तो गाइस हाल ही में आप लोगों ने देखा ही होगा एनजी गिल्ड में एक नया बंदा ज्वाइन हुआ है जिसका नाम है एनजी आयन। तो वो पहले पीएन गिल्ड में रहा था, तो उसने क्यों पीएन गिल्ड लीव किया आप लोग खुद देख लो उसका वीडियो क्लिप।
मैंने पीएन यहाँ पे जो लीव की है वो मैंने खुद मतलब बस पहले मैं आपको डाउट क्लियर कर दूँ, मैंने पीएन गाइस मेरे को किसी ने किक ही नहीं किया है, मैंने खुद लीव किया है और मेरी किसी से लड़ाई बड़ाई भी नहीं हुई गाइस। मैंने खुद यहाँ पे मतलब अच्छे से यहाँ पे हर्ष भाई यानी जो लीडर हैं गाइस गिल्ड के, उनसे बात करके यहाँ पे गिल्ड लीव किया है। और मेरा गिल्ड लीव करने का गाइस जो रीज़न था वो यही था गाइस कि मैं जिन बंदों के साथ हमेशा चौबीस घंटे बैठता था, जिनसे मैं बातें करता था, जैसे कि कैरी भाई हो गया, रोहन हो गया, तो गाइस वो बंदे गाइस मैं उनकी मतलब गाइस मैं उनके साथ हमेशा बैठा रहता था, उनसे मेरी बात करता, मेरे भाई जैसे हैं वो लोग। तो गाइस मेन रीज़न ये था कि गाइस वो अब गिल्ड में मतलब थे नहीं, वो गिल्ड के एक्स मेंबर बन चुके थे। मतलब वो पहले तो थे पीएन में, बट फिर मतलब कुछ सीन हुआ था उसके बाद वो पीएन में नहीं रहे, मतलब एक्स मेंबर बन गए थे। तो उसके बाद से क्या हुआ कि पीएन का एक रूल है कि आ, आ, आप जितने भी एक्स मेंबर हैं pro-nation के, उनको आप अपने मतलब उनसे आप बात नहीं कर सकते, और अगर आप बात करोगे तो मतलब वो रूल्स के अगेंस्ट है, मतलब समझ रहे हो ना गाइस आप लोग। तो फिर इसलिए गाइस अब पीएन का रूल फॉलो अगर मेरे को करना पड़ता तो फिर मेरे को मतलब जो मेरे मतलब कैरी भाई और रोहन मतलब उनसे बात नहीं कर पाता। तो फिर मैंने हर्ष भाई को यहाँ पे मतलब रात में Discord में बुला के अच्छे से यहाँ पे बात कर ली थी, जो भी सीन था, और मैंने उनको बता दिया। और उसके बाद मैंने खुद यहाँ पे गिल्ड लीव कर दिया था, क्योंकि यार मतलब मैं वो रूल को फॉलो नहीं कर सकता था, तो मैंने उनको ऑल मतलब बता दिया गाइस, और मैंने यहाँ पे pro-nation Guild यहाँ पे लीव कर दिया।
तो गाइस आप लोगों ने देख ही लिया होगा पीएन आयन ने क्यों गिल्ड छोड़ा। तो अब मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि इसमें पीएन हर्ष का क्या रिएक्शन है।
क्यों नहीं है? Why Ayan is not there guys, why? तो गाइज मैं आप सभी को चलो स्टोरी थोड़ा क्लियर कर दूं, ठीक है। जो क्लियर कट है वो आपको मालूम होना चाहिए, एक साइड का सुन के मत जज किया करो, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते गाइज, क्या आयान ने कोई गलती की? नहीं, I don't think so कि गलती कोई की होगी आयान इन पीएन रहते हुए, ठीक है। कोई भी गलती नहीं की आयान का, मतलब एकदम ओवरऑल बैकग्राउंड क्लियर है। तो फिर आयान गिल्ड में क्यों नहीं है? तो गाइज सबसे पहले गाइज मैं चलो आपको यही सब क्लियर कर देता हूँ। तो आयान की अगर बात करें तो भाई देखो, आयान एक यूट्यूबर है, आपको पता होगा, और आयान ने जब चैनल क्रिएट किया तो वो अपने चैनल पर काफ़ी अच्छा मेहनत वगैरह जो भी है वट कर रहा था, ठीक है। तो उसके बाद हमें लगा कि यार देखो आयान मेहनत भी करता है और कहीं ना कहीं एक्टिव भी है, तो हमें इसे सपोर्ट करना चाहिए। तो इसलिए गाइस यहाँ पे मैंने उस टाइम पे आयान को ऑफिशियल में लिया था, काफ़ी टाइम पहले की बात है। तो गाइस मुझे लगा कि यार ये बंदा मेहनत करता है और डिजर्विंग है, तो यार इसको सपोर्ट ज़रूर करना चाहिए। तो भाई इसलिए मैंने आयान को लेकर काफ़ी सारी वीडियोज़ अपलोड की थी पीएन पे, आपको पता होगा, आप लोगों ने अगर पास्ट में देखा होगा। इसके अलावा भी हम लोग साथ खेलते थे एंड काफ़ी कॉन्टेंट्स बनाने, इवन जो भी ओवरऑल चैनल है हर एक चीज़ में मैंने बहुत हेल्प की, काइंड ऑफ एक फ्रेंड क्या छोड़ो फैमिली मेम्बर जैसा ट्रीट किया। रात रात भर बैठ के गाइज यहाँ पे चैनल पे जितना भी उसके चैनल पे जितना भी फोकस होता है वो सब कुछ के बारे में उसको बताया कि कैसे क्या होता है एंड ऑल। तो ये तो एक तरह की हो गई सपोर्ट वाली चीज़ कि मैंने कितना सपोर्ट किया, ठीक है। तो हुआ क्या गाइस कि कुछ टाइम पहले आपको पता होगा कंट्रोवर्सी चल रही थी रेक्स और पीएन वाली। तो उस टाइम पे गाइस यहाँ पे आयान ने जब वो चीज़ देखा तो आयान ने गाइस यहाँ पे बस ना कि मुझे, कंप्लीट गिल्ड वालों को उसने एक बात बोली कि हर्ष भाई मुझे यकीन नहीं था कि रेक्स भाई ऐसा करेंगे। हर्ष भाई मुझे बहुत बुरा लगा, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं आपके साथ पूरी ज़िंदगी भर रहूँगा जब तक मैं freefire खेल रहा हूँ। हम पीएन को बहुत आगे लेकर जाएंगे, ऐसे वैसे, मतलब आप सोच नहीं सकते, इतना मतलब इतना फेंक दिया कि मतलब हम सब ना एकदम अरे भाई यही तो भाई है हमारे। <laughs> तो कुछ नहीं गाइज, यहाँ पे कंट्रोवर्सी वाले टाइम पे आयन भाई के तो यही सब थे कि भाई कोई नहीं, हर्ष भाई रेक्स भाई दोगले निकल गए, बट मैं नहीं निकलूंगा, don't worry. तो गाइज ये सब सोच के गाइज हम लोग यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे तो ऐसा फील हुआ भाई हाँ भाई ये बंदा है, ये अपना भाई है, मतलब यार कहीं ना कहीं कोई भरोसे का काबिल है, अभी भी है, कोई तो है पीएन में। बट गाइज यहाँ पे इसीलिए आयन भाई कभी भी किसी भी सर्वर पर रहे या किसी चीज़ के लिए भी मैंने मना नहीं किया स्टार्टिंग में कभी भी। फिर क्या होता है गाइज कि हाल ही में बहुत सी ऐसी चीज़ें आ रही थी जिसकी वजह से गाइज यहाँ पे आपको नहीं पता, बट यहाँ पे कोई ना कोई बातें लीक करता रह रहा था, इधर से उधर, इधर से उधर, उधर से इधर। तो इसलिए गाइज मैंने सोचा एक काम करते हैं, ये बातें लीक लीक ज़्यादा चल रहा है, इससे बेटर ये है कि गाइज यहाँ पे जो बंदे एक्स मेंबर से कनेक्शन रखेगा उनको हम लोग गिल्ड से किक कर देंगे। ये चीज़ मैंने डिसाइड किया, क्योंकि गाइज कोई भी नहीं चाहेगा अपनी प्राइवेसी लीक होते दे, मतलब कोई भी नहीं देख सकता यार प्राइवेसी अगर लीक हो रही है कहीं से और हमें पता ना हो, क्योंकि यार देखो गिल्ड है, रैंडम बंदे बहुत रहेंगे, वो कोई भी हो सकता है। तो इसलिए गाइस हमने एक रूल निकाला। तो काइंड ऑफ हुआ क्या कि उस रूल के दौरान, ध्यान से आप मेरी बातें सुनना, ठीक है, वहाँ पे एक बंदा था पीएन कैरी, जो हमारे गिल्ड के काफ़ी पुराने मेंबर रह चुके हैं। हुआ क्या कि गाइस वहाँ पे वो भी था उस मीटिंग में जब मैंने बताया कि गाइस कोई भी तुम लोग एक्स मेंबर से कनेक्शन नहीं रखना, and everybody will be like कि हाँ हाँ चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, इशू नहीं, कोई इशू नहीं। फिर गाइस क्या होता है सोचो, अगले ही दिन यहाँ पे हमें किसी के थ्रू एक ऐसा फोटो देखने को मिलता है जिसमें ये जो कैरी नामक बंदा है, जो पीएन का काफ़ी ओल्ड और लॉयल टाइप का मेंबर रह चुका है, वो गाइज यहाँ पे रेक्स के वीसी पे बैठ रखा है और पिछले दिन बोल रहा था हाँ भाई यहाँ पे हम सारे वीसी वगैरह सब लेफ्ट कर देंगे, अनफ्रेंड कर देंगे, सब खत्म कर देंगे, don't worry हर्ष भाई, कहीं भी अब कोई प्राइवेसी लीक नहीं होगी, कहीं भी कोई इधर उधर बातें नहीं करेगा ये वो एंड जो भी है यार what ever. तो गाइज यहाँ पे अब मेरे को ये बताओ ये दोगलापन है या फिर नहीं, आप लोग मेरे को सच सच बताना, एक साइड मुंह पे कुछ और, पीठ पीछे कुछ और। तो गाइज यही रीज़न था।
तो गाइस आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि पीएन हर्ष ने पीएन आयन के बारे में क्या कुछ कहा। फिर इसके बाद पीएन हर्ष ब्रो ने नॉन स्टॉप गिल्ड के बारे में कुछ कहा, उस वो वाला क्लिप आप लोग देखो।
तो अब बात करते हैं गाइस पीएन के हेटर्स के बारे में, जिनका खुद का कोई गेम प्ले नहीं होता, उनकी खुद की एक गिल्ड होती है जो, जो इंडिया की बेस्ट गिल्ड जो लोग बोलते हैं। अब आप समझ जाओ मैं किसकी बात कर रहा हूँ, वैसे मैं बता रहा हूँ मुँह से, ठीक है, don't worry, मैं बात कर रहा हूँ गाइस एनजी की, ठीक है। तो अब आप सोच रहे हो यार एनजी कैसे, यार एनजी हेटर कैसे हो गया पीएन का। तो भाई देखो एक बात बताता हूँ, सबसे पहले तो हेटर्स कैसे हो। तो बेसिकली गाइस जो गिल्ड है नुनू स्टॉप गेमिंग, तो गाइस इस गिल्ड के बारे में सबसे खास बात यही है कि गाइस इस गिल्ड को आगे बढ़ने के लिए अपने राइवल्स को गिराना पड़ता है, ना कि भाई खुद कुछ अच्छा करे, इनसे ये नहीं होता। तो बेसिकली ये क्या करते हैं कि हमारे गिल्ड के जो दोगले लोग हैं उनके रोटी पाने का बंदोबस्त यही है। मतलब अगर मान के चलो आगे आपको कोई भी पीएन से निकलता बंदा दिखेगा तो आपको जरूर वो एनजी में ही जाता दिखेगा, ये बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ, क्योंकि गाइस वो गिल्ड तभी लीव किया होगा जब वहाँ पर सामने से कोई मतलब एक अच्छा खासा ऑफर आ रहा होगा, ठीक है। तो मेनली दोगले लोग यही हरकतें करते हैं। बट हाँ, अब इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि आखिर कैसे ये हेटर कैसे हमारे, तो वो मैं आपको बताऊंगा अभी, देखना प्रूफ्स के साथ सब कुछ क्लियर करूंगा, ठीक है। तो आपने गाइस कभी एक चीज़ नोटिस किया है, अगर आपको दो मौका मिले, एक अच्छा इंसान जो आपके साथ लॉयल होकर दोस्त रहेगा, ठीक है, इन फुल टाइम, ठीक है, और एक बंदा है जो अपने हर दोस्त को धोखा दिया है, मतलब हर, हर किसी को धोखा दे रखा, तो क्या आप उस धोखेबाज से दोस्ती करना चाहोगे? कभी भी सोचो, जब तक आपको उससे फ़ायदा ना हो कोई नहीं करना चाहेगा, कोई भी नहीं करना चाहेगा। तो ये इनका यही हाल है कि भाई ये धोखेबाज लोगों को ही अपने गिल्ड में रखते हैं, क्यों? क्योंकि उनको भी इससे प्रॉफिट है, जिससे प्रॉफिट है उन्हीं को ये लोग प्रमोट करते हैं और उनके लिए स्पेशली एक वीडियो भी डालते हैं। और इनकेस यहाँ पे वीडियो में ऐसा नहीं कि चलो न्यू प्लेयर ज्वाइन एनजी, नहीं, पीएन प्लेयर ज्वाइन एनजी, अरे भाई भाई भाई, अरे भाई भाई भाई, बस समझ गया ब्रो। तो बेसिकली मैं इनको हेटर क्यों बोल रहा हूँ, मैं वो आपको बताता हूँ कि बेसिकली गाइस ये लोग वीडियो बनवाते हैं, वीडियो में एक रंडी रोने वाला बैकग्राउंड म्यूजिक ज़रूर लगवाएंगे उस बंदे से, उन्हीं से एडिट कराएंगे, आप समझ रहे हो मैं किसकी बात कर रहा हूँ। एंड गाइस उसके बाद उस वीडियो को ऐसे दिखाएंगे कि भाई जैसे पीएन में इनकी किसी ने अन ले लियो, इनके साथ इतना बुरा हुआ, इतना बुरा है कि भाई मतलब क्या बताऊँ, ये बंदा इतने टाइम से घुट घुट के रह रहा है, जब तक इसको प्रमोशन मिला मतलब ओपी सब कुछ बढ़िया, लेकिन जहाँ इसको प्रमोशन मिलना बंद हुआ, सामने वाले जो प्रमोट करा था उसी के व्यूज डाउन हुए, तो इसके साथ इतना बुरा हो रहा है कि भाई की गांड फट रही है यहाँ पीएन में।
तो गाइस अब आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि पीएन हर्ष ने NonstopGaming के गिल्ड के बारे में क्या कहा। अब आप लोग खुद कमेंट करके बताओ कौन सही कौन गलत है। Good bye, thanks for watching.